Hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS। और कैसी चल रही है आप सभी की प्रिपरेशन? I hope सभी अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हैं। जो भी स्टूडेंट्स abhimanu IAS के साथ जुड़े हुए हैं उनके साथ में स्पेशली मैं कुछ पॉइंट्स शेयर करना चाहती हूँ, केयरफुली सभी ने सुनना है। देखिए, अगर मान लीजिए एक पर्सन डॉक्टर के पास जाता है अपनी प्रॉब्लम को लेके और वहाँ पे डॉक्टर से कुछ मेडिसिन्स लेके आता है कि हाँ जी मेरा प्रॉपर इलाज हो जाए। In that case if he put all the medicines in the cupboard, don't take that medicines. In that case just answer me, क्या वो मेडिसिन्स असर करेंगी? क्या प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी? सभी का आंसर आ रहा है नो, because जब तक हम मेडिसिन्स को टाइमली नहीं लेंगे, जैसे डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया वैसे हम उसको नहीं लेंगे, इन that case problem कैसे सॉर्ट आउट होगी? प्रॉब्लम जो मेडिसिन है उसका बेनिफिट कैसे मिलेगा? तो moral of the story is कि जो भी स्टूडेंट्स मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, मैं आप लोगों को प्रॉपर हर एक स्टेप पे गाइड कर रही हूँ। अब देखिए, मान लीजिए आपने abhimanu IAS का Complete Course ले रखा है, इन that case आप चाहते हो कि उसका मुझे मैक्सिमम बेनिफिट मिले, तो क्या करेंगे? उसके अंदर जो जो भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उनको कैसे फॉलो करना है, कैसे प्रिपेयर करना है, that is must, तभी उसका मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाएगा। तो अभी आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यही बताने वाली हूँ कि जो csat का Complete Course है उसका आप मैक्सिमम बेनिफिट्स कैसे ले सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स को आ, जो कुछ वीडियोस है वो मिल ही नहीं पाती, ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स को हम जो क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहे हैं वो उनको फाइंड आउट नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि वो प्रॉपर एक्सप्लोर नहीं कर रहे हैं उसको। But we are giving you so much things जिससे आप काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। ओके, तो अभी देखिए, सबसे पहले आप ये देखो, हमारी साइट है abhipedia dot abhimanu dot com. Abhipedia is our online portal, online portal of abhimanu IAS। Okay, तो अब यहाँ पे देखो, जब हम अपने पोर्टल पे जाते हैं, इन that case आपके डैशबोर्ड पे आपका कोर्स मिल रहा है आपको। ओके, अब देखो वहां से भी आप जा सकते हो। दूसरा देखो, यहाँ से हम क्या करेंगे, चूज एग्जाम करेंगे। जब csat पे आप जा रहे हो, csat पे आप जा रहे हो, ठीक है, तो उस केस के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हो कि वीडियो कोर्सेज के अंदर आपका कोर्स है जो आपने परचेज किया हुआ है, ठीक है। अब देखो <clears throat> अभी हम बात करें जो लाइव कोर्स हमारा चल रहा है, लाइव कोर्स फॉर CSAT। अब यहाँ पे देखो, this is the complete live course, this is batch 2 and this is starting from 23rd। Okay, तो अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, आपको क्या क्या मिल रहा है यहाँ पे। आप देखो 150 वीडियो लेक्चर्स हैं, 150 वीडियो लेक्चर्स हैं जिसके अंदर प्रीवियस ईयर के भी लेक्चर साथ में अवेलेबल है। कंफ्यूज नहीं होना कि हाँ जी पहले कौन से मैंने लेक्चर कर रहे हैं, ध्यान से समझेंगे सभी, ठीक है। मिल क्या रहा है पहले ये देख रहे कैसे उनको फॉलो करना है, फिर मैं वो बताऊंगी। पहले देखो 150 लेक्चर्स है, 106 टेस्ट्स अवेलेबल हैं, 215 पीडीएफ्स अवेलेबल हैं, इसके अलावा 1997 प्रैक्टिस क्वेश्चंस अवेलेबल हैं। साथ में ही 3000 प्लस क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए अलग से अवेलेबल हैं, ठीक है। अब देखो कैसे हमने करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे हम जहाँ पे कोर्स पे जाते हैं, यस, यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ डेमो लेक्चर्स है जो न्यू स्टूडेंट्स है जिन्होंने नहीं अब इसको सब्सक्राइब किया हुआ है, तो पहले वो डेमो लेक्चर्स यहाँ से चेक कर सकते हैं। These are previous year papers, okay, yes, demo lectures को चेक कर सकते। जिन स्टूडेंट्स ने सब्सक्राइब किया हुआ है तो उनको पूरा कोर्स यहाँ पे मिल रहा है। अब यहाँ पे भी देखो तीन टैब बने हुए हैं, कौन कौन से टैब है? First is upcoming videos, second is subject wise and third is past videos. अब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, कई बार क्या होता है कि जो अपकमिंग में तो डायरेक्टली आपको शो हो रहा है, बट बाद में क्या होता है कि आपको दोबारा से रिपीटेडली, मान लो आपने लेक्चर अभी आज का जो लेक्चर है, ठीक है, उस लेक्चर को देखने के बाद आप कहते हो कि नहीं मुझे दोबारा से उसको एक बार चेक करना है, कुछ मेरे पॉइंट्स रह गए हैं या आ, मुझे टेस्ट उस टाइम पे मैं नहीं अटेम्प्ट कर पाई हूँ तो मैं बाद में अटेम्प्ट करूँगी, तो वो जो वीडियो लेक्चर्स है वो आपको कहाँ पे मिलेंगे? अपकमिंग में मिलेंगे? नहीं, they will now in past videos. Clear? हाँ जी, अपकमिंग वीडियोस जो अभी आनी है आपके पास में, जैसे अभी यहाँ पे आपका क्योंकि जो लाइव कोर्स है उसका टाइमिंग 2 PM का है, Monday Wednesday and Saturday, okay. तो यहाँ पे देखो आपके पास में जैसे यहाँ पे अवेलेबल है फ्राइडे 25 नवंबर को 2 PM आपका लाइव लेक्चर होगा, तो ये आ रहा है आपके पास अपकमिंग वीडियोस के अंदर, ओके। अब अगर मान लो मैं कहती हूँ कि मुझे लास्ट लेक्चर था पहले उसको चेक करना है, या मैं आज लाइव क्लास नहीं लगा पाई तो मुझे वो पुराना जो लेक्चर है उसको चेक करना है, तो उस केस में आप कहाँ पे जाओगे? You will go on past videos, okay. जब हम यहाँ पे जा रहे हैं पास्ट वीडियोस में तो यहाँ पे भी कंफ्यूज नहीं होना। देखो यहाँ पे जो लेक्चर्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये आ गया वेडनेसडे नवंबर 23 का लेक्चर जो कि लाइव था 2 PM।
ओके, वहाँ पे हमने क्लिक किया तो वो पर्टिकुलर लेक्चर आपका यहाँ पे आ गया। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये आपका लेक्चर यहाँ पे अवेलेबल है। Done, you can watch this video. उसके साथ में, उस लेक्चर के साथ में, ऐसा नहीं कि सिर्फ लेक्चर हमने अटेंड कर लिया सफिशिएंट है, नहीं, क्या करना है हमने उस लेक्चर के साथ में देखिए वेब नोट्स भी अटैच है, वेब नोट्स अटैच है। You will also read these web notes. Class PDF भी अटैच है, आज क्लास में क्या वर्क करा है उसकी पीडीएफ यहाँ पे अटैच है आपके साथ में। साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यहाँ पे अवेलेबल है। अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे नहीं जाना आपने, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बाद में करना जब टॉपिक कंप्लीट हो जाए। याद रखना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कब करना है, जब टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे टेस्ट है, जो आपको क्लास के अंदर जो आपको क्लास के अंदर टीच किया गया है उसी के लिए यहाँ पे टेस्ट अवेलेबल है। डन। आपने क्या करना है, जो भी क्लास आप अटेंड कर रहे हो उसका टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना है, सो that आपको पता चले कि जो आज मैडम ने क्लास में कराया है क्या वो मेरा सारे पॉइंट्स क्लियर हैं, क्या मेरे सारे पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर हैं। अब यहाँ पे देखिए टेस्ट यहाँ पे आपके पास आ गया, you will start the test, ये टेस्ट आ गया आपके पास में, ठीक है। अब देखिए इस टेस्ट के अंदर जैसे 15 क्वेश्चन है, you will attempt the test, और यहाँ पे आपको टाइमर है, टाइमर के साथ में आप करोगे। अभी यहाँ पे मैं क्वेश्चन नहीं देख रही हूँ, जस्ट आप लोगों को बता रही हूँ कि कैसे करना है। यहाँ पे देखो जो भी आप क्वेश्चन करोगे ये आ गया आपके पास, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। यहाँ पे आप देख रहे हो जो भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं तो वो ग्रीन होता जा रहा है और आगे आपके पास में जा रहा है। क्लियर? तो इस तरह से आप टेस्ट को अटेम्प्ट करोगे। टेस्ट को अटेम्प्ट करने के बाद में टेस्ट को जब आप सबमिट करते हो, टेस्ट को आप सबमिट करते हो तो सबमिट करने के बाद में यहाँ पे आपने फीडबैक डालना। आफ्टर गिविंग द फीडबैक, क्योंकि विदाउट फीडबैक आगे नहीं जाएगा वो रिव्यू के लिए, कोई भी आपका जो फीडबैक है वो आप फीडबैक यहाँ पे डाल देंगे। Okay, and then submit the test. Okay, तो अभी हमने देखा ही नहीं कि क्वेश्चन हमने क्या सॉल्व किया, बट यहाँ पे आपका रिव्यू आ गया। ठीक है, रिव्यू। अब हमने आंसर्स देखने हैं कि जो मैंने टेस्ट अटेम्प्ट किया था उस पर्टिकुलर टेस्ट के अंदर मेरे कौन कौन से क्वेश्चंस करेक्ट है और जो मेरे रॉन्ग है उनको मैंने चेक करना है कि उनको मैं कैसे करेक्ट करूं, उनको सॉल्व करके देखो, बिकॉज टेस्ट के अंदर हमेशा ध्यान रखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। ओके, तो अब देखो जैसे यही है, ये क्वेश्चन आ रहा है अपने पास में, ये क्या कह रहा है कि इसका आंसर क्या आएगा, ये आएगा। ठीक है, हाँ जी। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक्सप्लेनेशन भी है, seventh place is thousand and third place is tens, तो ये यहाँ पे आ गया उसका सॉल्यूशन। ठीक है, सेम वे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ये देखिए, और साथ में सॉल्यूशन के साथ में क्या आ रही है, उसकी एक्सप्लेनेशन है। ओके, सेम वे हर एक क्वेश्चन के साथ में आपको एक्सप्लेनेशन मिल रही है। फिर भी अगर मान लीजिए एक पर्टिकुलर क्वेश्चन है, मान लीजिए ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे आ गया, ठीक है, अब आप कहते हो कि नहीं ये वाला जो क्वेश्चन है इसका सॉल्यूशन के बावजूद भी मेरे को ना यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा, ठीक है, नहीं मेरी क्लियरिटी आ रही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, you will just copy the question. Okay, copy करेंगे क्वेश्चन को, उसके बाद में क्या करना है, यहाँ पे देखो जो हम जहाँ पे हम लेक्चर अपना चेक कर रहे थे वहां पे देखो नीचे लेटेस्ट डिस्कस का कॉलम बना हुआ है, लेटेस्ट डिस्कस का कॉलम बना हुआ है। अब यहाँ पे क्या करोगे आप, अपना डाउट डाल देंगे, डाउट डाल देंगे, जो भी आपका क्वेश्चन था उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यहाँ पे पेस्ट कर दोगे। आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, टाइप कर सकते हो। ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर मुझे डाउट आ रहा है। ओके, सेम वे जब आप क्लास लगा रहे हो, बाई चांस क्या होता है कि उस टाइम पे आपको नहीं पता चल रहा, आपको बाद में वीडियो को देख रहे हो, उस केस में भी अगर कहीं पे किसी पॉइंट में डाउट आता है, इन दैट केस आप क्या करोगे, यहाँ पे अपना डाउट डाल दोगे और वो पर्टिकुलर डाउट मेरे पास आ जाएगा थ्रू मेल। अब जब नेक्स्ट क्लास हम लगा रहे होंगे तो वो पर्टिकुलर जो डाउट है उसको क्या करेंगे हम, क्लियर कर लेंगे। बिकॉज जो छोटे छोटे डाउट्स है ना बेटा, है ना, वो पूरे का पूरा एक लूप होल बन जाता है और फिर हम उसी के अंदर फंस जाते हैं और एग्जाम में वो छोटे छोटे डाउट्स ही खराब करते हैं। तो इसलिए डाउट कोई भी नहीं रखना, सिंपल क्या करेंगे, लेट अस डिस्कस कॉलम के अंदर आप अपना डाउट पुट कर दोगे और उस क्वेश्चन को हम नेक्स्ट क्लास के अंदर डिस्कस कर लेंगे। ओके, अब कई बार क्या होता है कि जो क्लास है काफ़ी पहले की क्लास होती है, तो सेम टाइम पे अगर डाउट नहीं भी हो पा रहा तो या तो ऐसा करेंगे कि यहाँ पे आपका डाउट का आंसर आ जाएगा क्वेश्चन का, आपको पास मेल चली जाएगी। ओके, या फिर क्या होगा, जो डाउट सेशंस बीच में है उसके अंदर उसको कंसीडर कर लेंगे, मीन्स कि डाउट आपका प्रॉपर क्लियर होगा। Clear? Yes, point is clear. क्या करना है हमने, क्या करना है, देखो स्टेप बता रही हूँ मैं आपको। पहले अपनी वीडियो जो है लाइव क्लास है, लाइव क्लास को अटेंड करना है। लाइव क्लास के अंदर कोई डाउट है तो, तो वो तो आप साथ में इंटरेक्ट कर ही सकते हो, वहां पे आप इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स क्लियर कर लोगे। साथ में ही हमने क्या करना है, उसके बाद में जो भी क्लास के अंदर क्वेश्चंस कराए गए हैं, यहाँ पे पीडीएफ है, है ना, क्लास की पीडीएफ है, इस पीडीएफ के अंदर से हमने क्या करना है, ये जो भी क्वेश्चंस हमने जैसे क्लास के अंदर डिस्कस किए वो सारा का सारा डाटा यहाँ पे आ गया है। एक बार उसको रिवाइज कर लेना है, रिवाइज कर लेना है कि क्या, क्योंकि जब मैं करा रही होती मीन्स टीचर जब भी करा रहा होता है तो सारी चीज़ें आसान लग रही होती है, है ना। एक कहावत भी है कि आ, बापू के हाथ में कुल्हाड़ी हल्की लगती है, है ना, है ना ये कहावत। मीन्स व्हाट कि जब जब दूसरा बंदा काम कर रहा होता है, दूसरा बंदा सॉल्व कर रहा होता है तो हमें वो ईजी लगता है, but when do when we do it our self in that case it feels difficult कि हाँ अब मुझसे नहीं हो पा रहा। तो जब दूसरा कर रहा है तो आपको इजी लग रहा है कि मीन्स क्लास के अंदर मैं कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रही हूँ, in that case you think yes this is easy, I can do it, मुझे समझ आ रहा है। बट जब खुद से उस सेम क्वेश्चन को करते हो तो नहीं हो पाता। तो इसलिए क्या करना है हमने, यस, यहाँ से सभी को एक बार हमने सभी ने सोल्व करके देखने के हाँ मुझे सारा का सारा समझ आ गया, फिर भी अगर डाउट है in that case let us discuss column में डाल दोगे, कोई इश्यू नहीं है। ओके।
हाँ जी, क्लियर फर्स्ट स्टेप कि हाँ जी हमने लेक्चर अटेंड करना है, after that web notes check करने, वेब नोट्स भी यहाँ पे है, ये देखिए यहाँ पे जो क्लास के अंदर जैसे इसके अंदर हमने कुछ रूल्स डिस्कस किए हैं, डिविजिबिलिटी रूल, तो यहाँ पे डिविजिबिलिटी रूल का वो भी डिस्कस है नोट्स, ओके, जिसको आप रीड कर सकते हो। पीडीएफ अटैच है, साथ में टेस्ट अटैच है, टेस्ट जरूर अटेम्प्ट करना है। तो उससे क्या होगा कि जो हमारी ये क्लास है इसका आपको पूरा बेनिफिट मिलेगा। अब पर्टिकुलर एक क्लास तो हमने अटेंड कर ली, अब यहाँ पे एक और पॉइंट है, काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे सोचते हैं कि बस क्या इतने क्वेश्चन सफिशिएंट है हमारे लिए। नहीं, मैं भी नहीं कहूँगी कि हाँ ये सफिशिएंट है, बिकॉज एग्जाम में तो कुछ भी आ सकता है। I am just clearing your concepts and we are discussing some questions, okay. यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए आपको देखिए, यहाँ पे अगर हम नंबर सिस्टम की अगर बात करते हैं तो नंबर सिस्टम के यहाँ पे आप देख सकते हो कितने 515 क्वेश्चंस अवेलेबल है, 515 क्वेश्चंस ऑफ नंबर सिस्टम। अब जब आप 515 क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर लेते हो उसके बाद आप देखो कि नंबर सिस्टम अपना पूरा क्लियर हो जाएगा, ओके। इसी तरह से जैसे नंबर सिस्टम डिस्कस किया, इसी तरह से नेक्स्ट टॉपिक आएगा, फिर नेक्स्ट टॉपिक आएगा और नेक्स्ट टॉपिक आएगा। बट अभी देखो मैंने अभी क्या बताया आपको स्टेप, फर्स्ट स्टेप के हाँ क्लास को अटेंड करना है एंड then अब मैं ये नहीं कहूँगी कि फर्स्ट क्लास के बाद ही आप इन क्वेश्चंस के ऊपर प्रैक्टिस करना शुरू कर दो, बिल्कुल भी नहीं करना, अदरवाइज फिर मोरल डाउन जाएगा आपका कि हाँ अब मुझसे नहीं हो पा रहा है। क्या करना है, अभी हमने पहले फर्स्ट क्लास को देखना है, फर्स्ट क्लास के बाद यहाँ पे आ रहे थे हम कंप्लीट कोर्स पे, अपना कोर्स है, yes this was our course. हाँ जी, अब यहाँ पे देखिए आप कि अगर आप सब्जेक्ट वाइज जाते हो, यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट वाइज जब हम जाते हैं तो यहाँ पे अब जब मैथ्स चल रहा है तो मैथ्स एंड मेंटल एबिलिटी में आप गए, ठीक है, तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा कौन कौन से लेक्चर शेड्यूल है और क्या क्या आपको यहाँ पे मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए मैथ्स एंड मेंटल एबिलिटी के अंदर 20 तो अवेलेबल है, 20 जो अवेलेबल है वो कौन से हैं, जिसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, ठीक है, और दूसरा जो लेक्चर्स आपके क्लास में हो चुके हैं। इसके अलावा 49 शेड्यूल्ड है, दैट मीन्स कि 49 अभी आपको और भी मिलेंगे, ठीक है। इसी तरह से Logical Reasoning, इंग्लिश सभी का यहाँ पे एक तरह से जब आप सब्जेक्ट वाइज जाओगे तो आपको पूरा ब्लू प्रिंट मिल रहा है आपके कोर्स का कि आपको क्या क्या मिलने वाला है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, पहले नंबर सिस्टम पार्ट वन आ गया, then number system part two, number system part three. अभी जस्ट एक लेक्चर हुआ है बेटा नंबर सिस्टम पार्ट वन का, ट्वेंटी थर्ड से बैच शुरू हुआ था तो एक लेक्चर हुआ है अभी, ओके। बाकी के अभी शेड्यूल्ड हैं। अभी जैसे आज ट्वेंटी फिफ्थ है, ट्वेंटी फिफ्थ को एक लेक्चर हुआ है, इस तरह से सारे के सारे शेड्यूल्ड है। नेक्स्ट इज ऑन ट्वेंटी एट्थ, इस तरह से। अब ये जो है आपके लेक्चर्स यहाँ फाइव सिक्स सिक्स तक क्या है जिसके अंदर हम आपको टीच कर रहे हैं, these are Concept based lectures, okay, and with each lecture यहाँ पे आप देख सकते हो वेब नोट, क्लास पीडीएफ और ऑनलाइन टेस्ट है। उसके बाद में आपने जाना प्रीवियस ईयर पे, क्या क्या मैंने, और जो अभी मैंने आपको दिखाए 500 plus practice questions, you will practice those questions as well as you will do the previous year questions, okay. तो जो ये वीडियोस हैं, ऐसा नहीं है कि these videos are available so हम सबसे पहले इन्हीं को ही देखें, नहीं, क्या करना है हमने पहले अपने कंसेप्ट्स क्लियर करने हैं, उसके बाद में ये जो वीडियोस हैं इनके अंदर भी जो क्लास के अंदर जो टेस्ट, जो क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के डिस्कस किए गए हैं वो पीडीएफ के साथ में अटैच है, ठीक है। तो खुद से उनको सोल्व करने की कोशिश करनी है कि हाँ हमें कितना कर पा रहे हैं, ओके। तो आप इसको करोगे सेम वे, फिर LCM, HCF, tricks and techniques, average, सभी टॉपिक्स यहाँ पे आप देख सकते हो, सभी हैं। तो ये पूरे का पूरा ब्लूप्रिंट है, ये देखो आपको पूरा का पूरा मिल रहा है। Done, this is quantitative aptitude. Same way logical reasoning है, हाँ जी Logical Reasoning है, देखिए आपके पास में logical alphabets, coding and decoding, और सभी इसी तरह से जैसे मैंने अभी आपको बताया हर एक के साथ में क्या हो रहा है कि जो लेक्चर है, जैसे यहाँ पे प्रीवियस ईयर का ऑलरेडी अवेलेबल है, मैंने अभी आपको क्या बताया कि जो प्रीवियस ईयर के वो लेक्चर्स यहाँ पे अवेलेबल है, साथ में जो कंसेप्ट्स वाले लेक्चर्स हैं जैसे सिलोजियम वन, सिलोजियम टू, ये कॉन्सेप्ट के लेक्चर्स अभी आपके लाइव जाएंगे, ओके। तो सेम वे आपका Logical Reasoning का करा गया है, सेम वे आपको मिलेगा इंग्लिश का, और इंग्लिश के अंदर जैसे हमारे कंसेप्ट्स हैं मेनली इंग्लिश में लेक्चर्स कम है, बट इंग्लिश के अंदर हम क्या करा रहे हैं आपको पता है, सारा कॉम्प्रिहेंशन आता है एग्जाम के अंदर। एग्जाम के अंदर क्या मिल रहा है आपको, कॉम्प्रिहेंशंस मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो नाइन लेक्चर्स हैं these are scheduled, और इसके अलावा जो लेक्चर्स के साथ में जो लेक्चर्स हैं उनमें आपके बेसिक जो कंसेप्ट है लाइक आपका कौन इन्फ्रेंस, कंक्लूजन, अजम्पशन, तो ये पर्टिकुलर जो कंसेप्ट्स हैं वो सारे के सारे यहाँ पे क्लियर कराए जाएंगे आपके। इसके अलावा प्रैक्टिस के लिए, प्रैक्टिस के लिए आपको वन थाउजेंड के नियर बाई क्वेश्चंस यहाँ पे मिलेंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के, जिससे आप उसको खुद को प्रैक्टिस कर सको, okay, in the form of test, जैसे मैंने अभी आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का यहाँ पे शो किया है इस तरह से। तो ये है अपना complete course, बट कंफ्यूज नहीं होना बेटा, कई बार हम सिर्फ इतना देख रहे होते हैं अपकमिंग और फिर हमें नहीं पता चलता कि इस कोर्स में हम आपको क्या क्या हमें मिल रहा है। और काफ़ी स्टूडेंट्स की इंक्वायरीज आती है कि मैडम जो क्वेश्चन, जो लेक्चर है वो मुझे नहीं दिखाई दे रहा, या कल वाला लेक्चर मैं कैसे देखूँ। तो उसके लिए कुछ नहीं करना, यहाँ पे देखो तीन टैब्स बने हुए हैं simple, one is upcoming, subject wise and past videos. जब सब्जेक्ट वाइज पे जाओगे तो वहां पे आप चूज कर सकते हैं कि मुझे क्वांट का करना है, Logical Reasoning का करना है, और साथ में ही हर एक स्टेप पे हम आपको गाइड भी कर रहे हैं, हर एक स्टेप पे हम आपको मेंटोरशिप प्रोवाइड कर रहे हैं। There are some mentorship lectures also scheduled.
ओके, तो प्रॉपर गाइडेंस के साथ में इसमें हम आपको प्रिपरेशन करवा रहे हैं। अब जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी एनरोल्ड हैं उन्होंने कैसे चेक करना है कोर्स को, कैसे उसको फॉलो करना है, दैट इज मस्ट। सिंपल ऐसा नहीं है कि हाँ जी जस्ट कोर्स को हमने रजिस्टर कर लिया है और फिर हम फ्री होके बैठ गए या सी सेट क्लियर हो जाएगा, नहीं। सी सेट को ध्यान से प्रिपेयर करना है। अभी हमारे पास में सिक्स मंथ्स हैं और हम ज़्यादा बर्डन नहीं डाल रहे हैं आपके ऊपर सी सेट का। अल्टरनेट डेज पे क्लासेस जा रहे हैं सो दैट कि धीरे धीरे हम डाइजेस्ट करके प्रॉपर तरीके से उसको पढ़ें, ठीक है ना। तो ये हो गया। और जिन्होंने रजिस्टर नहीं किया है, रजिस्टर नहीं किया है अभी रजिस्टर कर सकते हो। अभी एक क्लास गई है सिर्फ, बाकी का अभी सारा कोर्स है आप लोगों के लिए। और जो क्लास ऑलरेडी हो चुकी हैं वो भी आपके डैशबोर्ड पे अवेलेबल रहेंगी, आपके डैशबोर्ड पे अवेलेबल रहेंगी। पास्ट वीडियोस के अंदर आप उसको चेक कर सकते हो। ओके, यस। दूसरा, जिन्होंने रजिस्टर नहीं किया है दे, दे कैन रजिस्टर। और यहाँ पे भी कंफ्यूज नहीं होना है, दो पॉइंट यहाँ पे आपको शो है, online and offline, online and offline. When you go, yes, जब यहाँ पे हम जाते हैं तो यहाँ पे आपके पास में ऑप्शन आएगी choose one option, online offline. अगर आप ऑफलाइन क्लास लगा रहे हो, लगाना चाह रहे हो, you want to come here और आप क्लास लगा सकते हो, in that case go for offline. अगर आपको ऑनलाइन चाहिए, in that case go for online. Clear? तो आई होप सभी को सारे पॉइंट्स क्लियर। अगर फिर भी कोई डाउट आता है किसी भी पॉइंट्स में, all the students who are registered, non registered, जो रजिस्टर हैं ऑलरेडी उनको भी, अगर जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं, ऑफलाइन तो वैसे ही क्लास के अंदर इंटरेक्ट कर लेते, तो जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स हैं स्पेशली, कोई भी अगर इश्यू आता है in that case comment in the comment section. और आपको नंबर भी प्रोवाइड किया गया है, जो स्टूडेंट्स रजिस्टर हैं उस पर्टिकुलर नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। Okay, yes, so I hope सभी पॉइंट्स की क्लियरिटी आ गई है आप लोगों को। फिर भी कोई डाउट है, बार बार रिपीटेडली कह रही हूँ मैं आप लोगों को, डाउट नहीं रखना है, ना तो किसी पर्टिकुलर टॉपिक से रिगार्डिंग, ना ही अपने कोर्स से रिगार्डिंग। ओके, सेम वे अगर आप जैसे जीएस के लिए भी प्रिपेयर करें तो उस केस के अंदर भी सेम पॉइंट का ध्यान रखना है, डाउट नहीं रखना है, डाउट नहीं रखना है। जो भी आप कोर्स प्रिपेयर कर रहे हो उस पर्टिकुलर का एक एक टॉपिक अच्छे से करना है, जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उस सारे कंटेंट का मैक्सिमम बेनिफिट लेना है हमने। Okay, so it was all for today. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Best of luck.